एक ही परिवार के बीच पहले कहा सुनी हुई उसके बाद छड़ब और जब विवाद बड़ा तो दोनों पक्षों में जम कर मार पीट हुई इस विवाद में दोनों पक्षों के लोग लहुलुहान हो गए जिनने बाद में अस्पताल में भरती कराय गया लेकिन अस्पताल में दोनों पक्षों ने एक दुसरे को हार पहना कर सम्मान का भाव जता दिया और पेर चुकर आशिरवाद दिया अजिव विवाद की गजब खबर विदिशा की है क्या है पुरा मामला देखे इस रिपोर्ट में आपने विवाद होने के बाद राजिनामा की तस्वेर या तो ठाने की देखे होगी या फिर कोट की लेकिन जो तस्वेराओ अपनी टीवी पर देख रहे हैं वह इन दोनों जगा की नहीं है बलकि अस्पताल की है जहां विवाद में घायल दोनों पक्ष मौझूद है दरसल घायल दोनों पक्ष एकी परिवार के हैं और पुरानी रंजिश के चलते दोनों में विवाद हो गया जिसमें मार्पीट के बाद दोनों पक्ष घाल हो गए इस बात के जानकरी जब गाउं के सरपंच और शेदर के पूरवे विधाय को लगी तो उन्होंने दोनों परिवार के लोगों से बात की समझाईश देकर समझोता करवाया जाट समाज के लोग हैं और दोनों ही रिष्टे में मामा और भाण्जे और भुआ के बेटे लगते हैं और एक ही परीबार है इनके बीच में ब्लड रेशन भी है पर कुछ गलत फैमी के वैसे इनके बीच में कल धगड़ा हो गया था और जैसी इसकी जानकारी हम लोग को लगी थी तो हम लोग ने आके जब आज अस्पताल में इन दोनों ग्रुप के लोगों से मिले आज़तना हम ग्राम में देखते हैं कि आपस में लोग जगड़ते रहते हैं चोटी चोटी एहम के टकरा होते हैं गाओं में ऐसी कोई बड़ी बात नहीं होती है जगड़ा होने की पर इसी बात की यह पढ़नी की होती है वो जगड़े में होती है तो इसी एक यह पहला जि वही विवाद करने वाले दुनों पक्षों ने भी माना की अब उनके बीच कोई विवाद नहीं है संभवत है इस तरह का ये पहला मामला है जिसना समझोता अस्पताल में हुआ हो इसने प्टारी की बाद दोनों पक्षों के साथ ही ग्रामिन भी खुश है ब्यूरा रिपोर्ट खबरबान नियूस विदिशा